नमस्कार साधकों, आपको स्वागत है आज के इस सत्संग में। साधकों, आज का विषय भी ध्यान के संदर्भ में ही है। जैसा कि मैंने अपने पहले वार्ताओं में बताया था, जब मनुष्य के कोटि कोटि जन्मों के पुण्य फल उदय होते हैं तो वो पूजा पाठ, सत्संग, Sprituality, ध्यान की ओर तीव्र गति से अग्रसर हो जाता है। आध्यात्मिक प्यास इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि परमात्मा के बिना उसे और कुछ नज़र नहीं आता। परमपिता परमेश्वर ने सांसारिक जो मैग्नेट आकर्षण क्रिएट किया है, हर जीव चींटी से लेकर बड़ा सा बड़ा जीव एक दूसरे के प्रति आकर्षित हैं, अपने इंद्रियों के प्रति आकर्षित हैं। ये परमात्मा का ऐसा शक्ति है जिस साधक ने ध्यान, तपस्या, पूजा पाठ करके इस आकर्षण को समाप्त कर दिया, उसे परमपिता परमेश्वर का मार्ग मिल गया, उसे मुक्ति का मार्ग मिल गया, वो आत्म चैतन्य शक्ति हो जाएगा। जिस प्रकार नदियां घूम फिर कर समुद्र में जाकर ही गिरती है, उसी प्रकार आत्मा चाहे कहीं भी हो, पहुंचना उसको अपने लक्ष्य, अपने मुक्ति धाम में ही है। मैं बता दूं साधकों, और इसी धाम में पहुंचने का सबसे बड़ा प्रसाद सत्संग, और उसके बाद जो परम प्रसाद परमात्मा प्रसन्न होने पर देता है, लाखों करोड़ों जन्मों के पुण्य उदय होने पर मिलता है, वो है ध्यान।
साधकों, मैं बता दूं, जो साधक ध्यान करते हैं बहुत पुण्य आत्मा होते हैं, जो अपने ध्यान को लंबे समय तक एकाग्रचित होकर अभ्यास कर सकते हैं, वे बहुत ही पुण्य डिवाइन सोल होते हैं। कई दिव्य शक्तियां उनके पास विचरण करती है। सांसारिक जीवन में आप देखिएगा, जो लोग ध्यान करते हैं उनको भी कई चमत्कारिक अनुभव अपने जीवन में होता है। जैसे जैसे ध्यान आगे बढ़ने लगता है, जैसे जैसे इंद्रियां का लालच साधक के मन से कम होने लगता है, जैसे जैसे मन शांत होने लगता है, वैसे वैसे परमपिता परमेश्वर की कृपा, चमत्कार सिर्फ उसी साधक को समझ में आता है, बाकी किसी को कुछ समझ में नहीं आता। पूरी दुनिया इंद्रियों के पीछे लगी हुई है, उनमें से परमात्मा एकाध व्यक्ति को ही सिलेक्ट करता है, चुनता है और उसको अपना ब्लेसिंग्स देकर ध्यान में जाने के लिए आशीर्वाद देता है। क्या पता हम में से कोई बहुत बड़ा ध्यानी आने वाले कल में बन जाए। मैं बता दूं साधकों, जो भी ध्यान करता है उसके अंदर आउटस्टैंडिंग टैलेंट का विकास होता है। कई सब्जेक्ट विषयों का वो अपने आप ही ज्ञाता हो जाता है। ब्रिलियंसी उसकी आवाज़ में, उसकी नॉलेज में अपने आप ही झलकती है। उसके चेहरे में, उसके शरीर में एक बहुत बड़ा परमात्मा का कृपा नज़र आती है। वो जहाँ भी खड़े होगा बहुत मजबूत और बहुत स्ट्रांग नज़र आएगा। जैसे जैसे ध्यान बढ़ेगा वो व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड हो जाएगा। एक ही टाइम पर तरह तरह के डायनेमिक विचार उसके पास आएंगे। पूरा दिन वो मोटिवेटेड रहेगा, इंस्पायर्ड रहेगा। कोई भी साधक यदि पूरा दिन इंस्पायर्ड रहता है, ये बिल्कुल इंडिकेशन है कि परम पिता परमेश्वर उसको ब्लेसिंग्स दे रहा है। उसके बिना वो इंस्पिरेशन आ ही नहीं सकती। दुनिया उस साधक को मानने लगेगी, हर कोई उसके सामने झुकने लगेगा, हर कोई उसके बात में वजूद समझेगा। धन, संपदा, शौहरत, नाम सब उसके आगे पीछे दौड़ेगी। कहाँ कहाँ से अपॉर्चुनिटीज अपने आप ही बनने लग जाएगी। यही साधकों ईश्वर की लीला है।
थोड़ा सा भी ध्यान में जो भी आगे बढ़ेगा खूब गेन करेगा, सांसारिक चीज भी और आध्यात्मिक भी। लेकिन अगर और आगे बढ़ेगा तो धन संपदा, सांसारिक चीज़ें का मोह उसका कम हो जाएगा। मैं बता दूं साधकों, मन उसका बहुत पवित्र, बहुत शांत, कोई नकारात्मक विचार उसको हिला नहीं सकती, कोई शत्रु घात करके उसको हिला नहीं सकता। अगर किसी ने कोई दुर्साहस भी किया तो उसको विपरीत चीज़ें जाएगी और जिसने नकारात्मक ऊर्जा भेजी उसको बहुत भारी मात्रा में उसको ही पछताना पड़ेगा। छोटी मोटी शक्तियां तो उसके सामने साधकों टिक ही नहीं पाएगी। वो स्वयं शक्ति है जो अपने ध्यान को थोड़ा सा भी ऊपर उठा लेगा, चक्रों को शुद्ध कर लेगा, वो स्वयं शक्ति है, वो स्वयं पावर है। वो जो चाहे वैसी परिस्थितियां वो क्रिएट कर सकता है। घर परिवार में भी अगर उसके अशांति होता है तो वो अपने sadhana की शक्ति के द्वारा चंद मिनट में पूरा माहौल शांत कर देगा। अगर ऐसा करने का सामर्थ्य किसी भी साधक में उत्पन्न हो रहा है, मैं बता दूं साधकों, तो समझ लेना बहुत बड़ी शक्ति आपने प्राप्त कर ली है। आप बहुत बड़े काम के लिए आगे आए हैं। Sprituality में बहुत कम लोग जा पाते हैं। जब तक ऊपर से इशारा नहीं आता प्रभु का, तब तक नहीं जा सकते। अगर आ गया तो आप फिर नहीं रह सकते। दिन रात आप सत्संग की ओर दौड़ोगे, फिर ये प्यास नहीं बुझेगी। जन्म जन्मांतरों के पुण्य फल उदय हो गए हैं और आप ध्यान की ओर मुड़ोगे। दिव्य शक्तियां उसके आसपास घूमेगी, अनगिनत सब्जेक्ट्स का ज्ञान प्राप्त कर लेगा। मन में उसके बहुत आत्मसंतुष्टि होगी। वो किसी को दुख नहीं देगा, किसी के कर्मों में बाधा उत्पन्न नहीं करेगा, लोगों का उद्धार करेगा, दान करेगा, पुण्य करेगा और परमात्मा की बात करेगा। ये ध्यान में आगे बढ़ने का इंडिकेशन है। मैं आशा करता हूँ साधकों, परमात्मा का इस प्रसाद को आप भी प्राप्त करिए और लोगों की भी दीजिए। धन्यवाद।